हाँ तो भाई स्वागत है आपका हमारे नए पॉडकास्ट में, और हमारे साथ दोबारा हैं खुशी और काशवी।
काशवी।
और आज हम बातें करेंगे कि अगर आपको inter caste शादी करनी है या किसी और कल्चर में शादी करनी है तो वो चीज़ आपको कितनी मैटर करेगी, उस आप उसको अडेप्ट कर पाओगे या नहीं कर पाओगे, कैसी थिंकिंग रहती है लड़कों की और लड़कियों की इस मामले में। तो भाई चालू करते हैं दीपक दिल्ली के साथ।
और पहले गर्ल्स से पूछते हैं, मैं भी बता दूँ आंसर, बढ़िया दूंगा एकदम मस्त वाला।
आज आप फर्स्ट पे हो, आपका फर्स्ट नंबर है आज।
चल पहले डेटिंग की बात कर लेते हैं। अभी शादी नहीं है, डेट करना है और लड़की पसंद आ रही है,
जै, अब जैसे आप राजपूत हो, ठीक है, अब मैं बिल्कुल ही दूसरा कल्चर दूं तो लड़की बिल्कुल क्रिश्चियन है।
वो तो रिलीजन हो गया, कल्चर थोड़ी हुआ वो।
अच्छा चल साउथ इंडियन है लड़की, फिर कर पाएगा?
नहीं करूँगा, नहीं करूँगा, नहीं करूँगा, नहीं, क्योंकि अभी इस टाइम नहीं करूँगा।
डेट ही नहीं करेगा डेट।
अभी लाइफ के ऐसे स्टेट पे हूँ कि अब मुझे करनी है शादी, तो अभी अगर डेट करने की बात है तो मैं सोचूंगा शादी की, सीधी सी बात है बताऊँ तो। तो साउथ इंडियन के साथ नहीं कर सकता, एक तो डिस्टेंस बहुत है, वो कहाँ नीचे रह रहे हैं, हम कहाँ रह रहे हैं, वहाँ इतना लंबा सिस्टम।
अरे नहीं रह तो यही रहे <laughs> वो है साउथ इंडियन।
वो नीचे क्या पाताल में थोड़ी रह रहे,
अबे नीचे मतलब कि इतनी दूर रह रहे हैं,
अरे नहीं रहते यही है पर है साउथ इंडियन।
नहीं फिर भी नहीं, वैसे फिर भी नहीं,
वो यहीं रह, पड़ोसन है तेरी।
कह रहा वो कहा नहीं।
नीचे रह रहे हैं, हम यहाँ रह रहे हैं, तो साले उनके ब्याह ब्याह में जाओ क्या क्या। अच्छा अच्छा, रहना रहना वहना छोड़ो, वैसे भी साउथ इंडियन से तो नहीं करूंगा
मैं चल एक सिचुएशन देता हूँ, तेरी पड़ोसन है एक लड़की, वो साउथ इंडियन है, मतलब परिवार रहता पूरा, लेकिन बचपन से तुम एक दूसरे को देख रहे हो, जानते हो, ठीक है, और तालमेल बैठा हुआ है कुछ थोड़ी कुछ तब हो सकता है कुछ,
भाई, फिर तो तब भी शायद नहीं हो सकता, नहीं करूँगा साउथ इंडियन से, पहली बात सही बताऊँ, सब लाइकिंग है सब।
पर लो दोनों की लाइकिंग है, तेरी भी लाइकिंग है, सुंदर है।
हाँ नहीं करूँगा, नहीं करूँगा, बहुत अलग कल्चर्स हैं यार, उनके अलग हैं, हमारे अलग हैं, वो पता नहीं, समझ रहा है, मैं उनको डिसरिस्पेक्ट नहीं कर रहा, मतलब ठीक है उनका अलग है, हमारा अलग सिस्टम है, हम नहीं कर सकते उनके साथ, वो कर वो शायद कर लें किसी राजपूत के साथ, मैं एक साउथ इंडियन के साथ नहीं कर सकता
और मेजर तो तेरे को क्या लगता है कि मेजर क्या दिक्कत आ सकती है अगर तू करता भी है तो?
भाई। जो भी उनका कल्चर होता होगा हमसे तो अलग है, हम तो राजपूत है, हमारे साथ थोड़ी उनका अलग है।
पर वो तेरे लिए सब कुछ कर रही है भाई, तू जो कह रहा है तेरे हिसाब से।
हाँ बुलवाना चाहते हैं। <laughs> ये हाँ बुलवा।
ये तो हर चीज में ये क्यों डाल देता है कि वो सब
अबे हाँ कैसे सुनेगी लड़के की, जब हाँ सुनवानी है तो ये पूछ, ये सारी चीज सही भी तो देनी पड़ेगी।
तो कह तो रहा हूँ करवा दे मेरी शादी, तू उम्र उम्र भी ले ले, साठ साल की साउथ इंडियन से करवा दे मेरी, हाँ करवा दे, क्या कर तो दिया वहाँ।
कहने का मतलब है एज वेज
फॉरेनर से कर लेगा, फॉरेनर से।
फॉरेनर से नहीं करूँगा भाई, भाई क्योंकि वो शादी करने लायक है नहीं, उनका कल्चर ही अलग है, वो भाई कभी किसी के कभी किसी के कभी किसी के, आज मुझसे प्यार कर रही है, डेढ़ साल बाद, डेढ़ साल क्या डेढ़ महीने बाद किसी और से कर लेगी, तो ऐसी चाहिए नहीं, यही कल्चर है उनका।
फॉरेनर से क्यों नहीं करेगा भाई?
तो
क्यों फॉरेनर्स, मतलब अगर कोई बाहर की loyal भी तो हो सकते हैं।
most of them most of them हाँ लॉयल भी हो सकते हैं। एक होता है ना कि जो मेजोरिटी की स्टीरियोटाइपिंग बन रखी है, मतलब कुछ है तभी तो बनी है वो स्टीरियोटाइपिंग के, वो मुंह मारते हैं इधर उधर रहते हैं, तो वो अपने
पर जैसे सीरियस वाली मिल रही है, सुधरी हुई मिल रही है,
अगर बहुत सुधीर फॉरेनर मिलेगी तो तेरे यहाँ भेज दूंगा उसे, <laughs> मैं नहीं करूंगा फॉरेनर से, मेरे घर नहीं आएगी फॉरेनर।
उसको इंडियन कल्चर पसंद है, ठीक है, वो टेम्पल्स भी जाती है, इंडिया बहुत घूमी है, और मतलब उसे बहुत पसंद है इंडियन फूड, सारी चीज, सब कुछ, और वो उसकी जितनी भी आदतें वो हाँ हिंदी बोलती है, और उसकी सारी अच्छी आदतें हैं, मतलब ना
वो हिंदी भी बोल,
अब फिर साले घूम फिर के वही वाली बात आ रही है, दीपक तू शादी कर एक फॉरेनर से, जो साले तू नहीं करना चाहता ना तेरी मैं करवाता हूँ।
क्लबिंग करती ना। चल तू ये इमेजिन तो कर सकता है कि ऐसी लड़की हो सकती है जो सुधरी हुई हो, आदतों में अच्छी हो, अंग्रेजन।
बिल्कुल हो सकती है भाई, सुन, एक फॉरेनर भी हो सकती है जो बिल्कुल सुधरी हो, एक इंडियन भी हो सकती है जो छह जगह मुंह मारती हो, लेकिन मैं फॉरेनर से नहीं करूंगा। हाँ
नहीं, तूने वो वाला रीजन दिया था ना क्योंकि वो मुंह मारती है मारती है, तो मैं कह रहा था कि वो मुंह नहीं मार रही, वो बस।
तो ये वन ऑफ the reasons था, फिर भी नहीं करूंगा क्योंकि कल्चरल डिफरेंस है।
और इंटर रिलीजन कर लेगा अगर वो यहीं की है, मतलब क्लोज कल्चर है।
इंटर रिलीजन भी नहीं चलेगा, inter caste चल सकता है क्योंकि हमें तो अपने घर का पता है ना कि क्या चलता है हमारे घर में, तो हमारे घर में शायद कर सकता, मतलब ये inter caste भी डिपेंड करता है अगली कास्ट है कौन सी, लेकिन inter caste कर सकता हूँ, सभी कास्ट के साथ नहीं है लेकिन inter caste कर सकता
अच्छा, मतलब तुझे अगर कोई पसंद आ रहा है, उसे भी तू पसंद है, तो तू शादी के टाइम मना कर देगा?
हूँ। मतलब जैसे मान ले
पसंद आ, जैसे तू मान ले मिला फ्लाई एयरपोर्ट वेयरपोर्ट में मिला, तुझे बहुत अट्रैक्टिव लगा कोई, तुम साथ में बैठ गए, तेरी बातचीत भी अच्छी हो रही है, ऐसा लग रहा है यार ट्यूनिंग अच्छी है, अब पता चला कि फैमिलीज में बहुत डिफरेंस है, तो तू बात आगे कंटिन्यू करेगा?
नहीं करूंगा नहीं करूंगा मैं नहीं करूंगा, क्योंकि पहली बात तो एयरपोर्ट पे किसी से मिल के मैं शादी की बात या बात आगे बढ़ा भी नहीं सकता।
तेरे को इंसान ऐसा लग रहा है मैं, अबे तेरे दिल से फिर दिल लग गया कि यार ये इंसान मेरे लिए बना हो सकता है,
हाँ तो ठीक है, मैं उसके बारे में जानूंगा, तुम क्या, तुम्हारी कास्ट क्या है, तुम कहाँ से बिलोंग करते हो, उसकी उल्टा निकल गया तो नहीं करूंगा
और सब उल्टा निकल।
और तेरे लिए चलिए कंडीशन में हटा देता हूँ कि तुझे शादी करनी है अभी, अभी तुझे करना है चिलिंग, चिलिंग चाहिए तुझे जिंदगी में,
चिलिंग तो फिर किसी से के साथ करवा ले,
मतलब शादी नहीं, ओनली डेटिंग, मतलब शादी ओनली डेटिंग।
सीरियस रिलेशनशिप रखना है, शादी की अभी देखी जाए।
हाँ शादी अभी भाड़ में गई।
भाई। आ, तब भी नहीं करूँगा क्योंकि मैं डेट ही उसको करूँगा। मुझे लग रहा है अब इस टाइम पे कि जिसके साथ मैं शादी करना चाहता हूँ मैं डेट ही उसको करूँगा, मैं अभी नहीं करूँगा शायद।
तू क्यों करेक्ट बोल?
I agree.
ये अग्री कर रही है मेरी बात से, सीधी सी बात है भाई।
लेकिन मुझे इस बात से पता है क्या लग रहा है, लड़के अक्सर यही करते हैं। नाइन जब लड़कियां कहती है ना कि लड़के शादियों के लिए मुकर जाते हैं, शादी के टाइम पे वो लोग कहते हैं अरे हमारी फैमिली में ये इशू है, हमारी फैमिली में वो इशू है, यही रीज़न होता है। Because जब लड़के किसी लड़की को देखते हैं ना तो उनको लगता है अरे बस ये मिल जाए मुझे, और जैसे ही वो मिल जाती है अफेयर में आ जाते हैं, फिर एक टाइम बीत जाता है, शादी की बात आती है, फिर कहते हैं अरे तुम्हारी कास्ट अलग है।
तो ये नहीं, हाँ तो लड़के ऐसा करते हैं, सही कह रही हो तुम, बिल्कुल लड़के करते हैं, क्यों नहीं करते, लड़कियां भी कुछ ऐसा करती हैं, लेकिन यार लड़...
आमतौर पे सब लड़के ऐसे नहीं होंगे, सब लड़कियां ऐसी नहीं होंगी, समझ रहे हो?
नहीं, मोस्टली क्या होता है, लड़कियां हमेशा ये कहती है कि लड़के बदल गए शादी के टाइम पे, हमेशा यही सुना है कि भाई, और होता है
यार वो तो बोथ वेज है, लड़कियां भी बदल जाती।
लड़कियां नहीं बदलती हैं, क्योंकि लड़कियों का टारगेट ही होता है कि उनको सेटल होना है।
यार अभी हमने ना एक एपिसोड करा था, शायद उसमें खुशी थी कि लड़कियां तो सबसे पहले बहाना ही यही देती हैं कि फैमिली नहीं मानेगी तोड़ने के टाइम, तो ये दोनों वेज वर्क करता है I guess, family वाली चीज।
पर जैसे अभी ये बात चल रही है ना कि मुझे लगता है स्टार्टिंग में जब किसी को हम पसंद करते हैं तो वहाँ पे कुछ मैटर ही नहीं करता है,
अरे बात असल में यहाँ सोच की भी हो रही है। ऐसे अगर मैं पर्टिकुलर मेरी बात हो रही है तो मैं अभी अपना बताऊंगा ना कि मैं इस स्टेट में हूँ, अगर मैं किसी को डेट करूँगा तो मैं शादी का प्लान करूँगा, समझ रहे हो?
लेकिन बाय चांस कि आपको कोई पसंद आ गया,
नहीं नहीं, इतना सेल्फिश और स्मार्ट हूँ मैं, नहीं करूँगा।
लेकिन पसंद आने के लिए लगता है आपको कि हम सोच के,
मैं शायद सोचूंगा, अगर जैसे मान लिया मुझे मैं किसी से अट्रैक्टेड फील हो रहा हूँ, मैं उससे बात करूँ, उसको जानूंगा तुम क्या करते हो, कहाँ से हो, कास्ट मालूम पड़ेगी, रिलीजन, उसके कल्चर मालूम पड़ेंगे, तो मैं अगर जो मैं चाहता हूँ वो नहीं होगा तो मैं
पहली साइड हट जाओ ना, फिर बाद में वो एलिगेशन लगे कि लड़के ने मना कर दिया।
बाद में चीज़ें ना बढ़े। घर में दिक्कत आ रही है, तुम्हारा कल्चर बैठ ही नहीं रहा है, घर वालों की अलग सोच है, उनकी अलग सोच है, तुम्हारी अलग सोच है।
लेकिन वो जानते जानते ही अगर प्यार हो गया,
हाँ
अरे नहीं होगा उस
वो जानते जानते ही
या तो ये कंडीशन ले लेते हैं, सुन, या तो ये कंडीशन ले लेते हैं,
जा प्यार नहीं होगा भाई, नहीं होगा,
अगर हो गया, अगर प्यार हो गया then
दीपक दिल्ली को नहीं होगा भाई, मैं उसे जानूंगा, जो मुझे चाहिए मिलेगा तो मिलेगा, और उससे बेइंतहा प्यार करूंगा, और अगर वो नहीं है तो ठीक है, मैं नहीं कर सकता।
अगर दीपक दिल्ली को प्यार हो गया, ठीक है, अगर हो गया और उसने ये नहीं देखा प्यार करने से पहले कि वो भाई लड़की आ, क्या किस रिलीजन की है, किसकी है, क्या है, या
हाँ ठीक है, तू कह कह क्या रहा है ढंग से बता पहले तो मुझे।
तू कहता क्या है?
ये कह रहा है कि प्यार कैसे होता है, कोई अच्छा लगता है फिर आप उसे जानते हो, फिर प्यार में पड़ते हो ना। ये कह रहा है मैं पहली स्टेज ही काट दूंगा साली।
अबे नहीं, जब वो स्टेज होती है ना जब इंसान ज्यादा सोचता नहीं है और ज्यादा,
जब ये कह रहा है मैं अभी सोचूंगा,
अबे देख, मैं लड़की से मिला, चल इसकी सुन ले पहले, इसकी सुन ले,
अभी की बात नहीं कर रहा मैं, मैं अभी की कर ही नहीं रहा बात, मैं कह रहा हूँ कि सपोज थोड़ा बैक जाते हैं, कॉलेज डेज में जाते हैं इसके, ठीक है, अगर इसको कोई ऐसी बंदी
अब ये उस टाइम कुछ भी बोल दे क्या फायदा,
कर लेता
उस टाइम पे कर लेता। अभी तो ये दिमाग की सोच ऐसी है ना, जैसे मान लिया मैं किसी लड़की से मिला, उसे जाना पहचाना, उसके बारे में सुना, तुम क्या करते हो क्या नहीं है, उस टाइम पे कर लेता।
उस टाइम पे तो कर लेता ना।
अब अगर मैं उसको जानूंगा पहचानूंगा,
तब तो कोई भी, भी मिल जाए आने दो। <laughs>
फिर उस टाइम तो साले कोई सी भी लड़की की बात कर लो, कोई सी भी मिल जाए, तो वो बात अलग थी। कॉलेज में साले थे बीस बाईस साल के, अब सिस्टम अलग है।
और चलो भाई अब इस पे आते हैं,
इस पे क्या, अबे चार बार उसने अपना नाम खुद बता दिया, इस पे क्या होता है?
काशवी पे, इस पे भी तो इसी पे ही आएगा या किसी और पे आ जाएगा?
मैंने लास्ट टाइम भी चार बार ही बताया था।
बताओ जी, यही सिचुएशन है सेम।
हाँ जी पूछो।
इंटर मतलब कल्चरल डिफरेंसेस किस हद तक एक्सेप्टेबल हैं आपको?
मुझे ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है।
किसी भी कल्चर से हो कोई दिक्कत, आप किसी मतलब आप तो एक लड़की हो, आपको उसके घर जाना है तो आप नहीं कंसिडर करोगे वो चीज़ें,
नहीं, अगर सेम कल्चर होता है ऑफकोर्स उसके बेनिफिट्स तो हैं ही, लेकिन अब नहीं है और चीज़ें चली गई हैं फ्लो में तो तो कुछ कर ही नहीं सकते फिर तो फिर तो हो ही जाता है ना वह, इसलिए मैंने कहा
मतलब लव है तो आप लव को ही चूज। इंटर रिलीजन भी चलेगा
मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है।
आपकी फैमिली को?
हो सकती है।
फिर आप उनके अगेंस्ट जाके कर लोगे? पर
नहीं, मैं कोशिश करूँगी कि भाई वो लोग मान जाएं, एग्री करें।
अच्छा
अब बनाओ कोई सिचुएशन।
बनाना नहीं बनाता रहा हूँ, बनाना तू बना,
<laughs> आप अच्छी बनाते हो। अब वो तो मान ही गई, अब उससे हाँ कैसे, अब उससे ना कैसे बुलवाए।
इससे ना करवाता हूँ अभी।
चलो ना करवाओ।
नाइजीरियन बंदा है, इस टाइप का बंदा मान लो, और तेरे को प्यार व्यार हो गया है तो तो अब कर लेगी शादी? मतलब तुझे वहां नाइजीरिया में जाके रहना है।
नहीं, मुझे लगता है मेरे लिए शक्ल बहुत मैटर करती है।
फॉरेनर से कर लोगे आप ऐसे इन जनरल?
<laughs>
देख बुलवा दिया ना नहीं तेरे भाई ने।
अभी कह रही प्यार में कुछ मैटर ही नहीं करता।
प्यार भी ऐसे ही थोड़ी हो जाता है कि चलते हुए, अब तो ऐसा कोई रिक्शे
तो प्यार होएगा
प्यार भी
वालों में
अबे लेकिन तुम कह रही थी ना कि मेरे लिए कुछ मैटर,
कैलकुलेटिव हो गया है, ये कह रही है तू कैलकुलेटिव प्यार करेगी।
थोड़ा बहुत तो मैटर करती है ना चीज़ें, प्यार तो।
अच्छा, अगर अंग्रेज है, गोरा है, तो फिर तो रेसिस्ट वाला हिसाब हुआ है तो।
हाँ, तो मैं तो कर लूँगी यार, क्या फ़र्क पड़ता है। बस ये है कि हाँ, जब हम अपने कास्ट में शादी करते हैं तो मेरे घर के जो कल्चर है अब वही सेम लड़के के होंगे तो उसमें मज़ा आता है, क्योंकि पता होता है हम लोग उस
वो तो। चलो फिर तो पॉडकास्ट का पॉइंट ही खत्म कर दिया ना आपने। हम तो इसलिए कर रहे हैं कि डिफरेंसेस हैं।
डिफरेंसेस हैं बहुत ज़्यादा हैं। आ, कोई और बताओ, कोई कास्ट साउथ इंडियन के अलावा अगर मैं कुछ और
साउथ इंडियन से हो सकती है
नहीं। um, मैं अभी उन्हीं की किसी की शादी में ही गई थी, तो जैसे कि हम लोग मोस्टली स्पून से खाना खाते हैं, चलो घर में एक बार को हम लोग फिर भी हाथ से खा रहे हैं, तो बाहर तो स्पून से ही खाते हैं। उनके में सीधा था कि भाई जो लड़की शादी कर रही है वो मतलब इतनी मेहंदी वेहंदी लगाई है, वो भी वहाँ पे बैठ के नॉन वेज ऐसे you know properly उस तरीके से खा रही थी। मैंने कहा यार मैं तो नेल आर्ट करा रखा है, मैं क्या हाथ से खाऊं। तो लाइक ये तो बहुत माइनर चीज़ है, तो मुझे ऐसा लगता है ऐसे तो बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें होंगी,
तो आप कर लोगे ना, पर फिर भी लव है।
पर शायद कुछ पता नहीं। देखो क्या होता है ना कि आज
एक आंसर दो स्पष्ट,
हाँ या ना?
प्यार में, हाँ <laughs> प्यार, लेकिन ये है कि हाँ बहुत डिफरेंसेस आ जाते।
तो बात ही वही हो रही है, प्यार हो गया।
अच्छा, और अगर बंगाली है लड़का?
बंगाली नहीं, नहीं करूँगी, कुछ रीजंस हैं।
प्यार है, प्यार है बेटा।
नहीं
<laughs> एक्स बंगाली था लगता ही।
नहीं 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 नहीं
क्यों, तुझे क्या दिक्कत है?
नहीं करूँगी बस।
सलमान खान बंगाली करोगे?
हाँ। <laughs>
<laughs> सलमान खान से तो हर सिचुएशन में कर लेगी ये। ठीक है, और चल ना तो अब तो ना ही ना हो रही है। और किससे कर लोगे? और किसी से भी चलेगा?
हाँ, और तो जनरली जैसे पंजाब सब चलेगा मुझे, मतलब मुझे ऐसे लोग हिंदू मुस्लिम को लेकर भी इतना ज़्यादा वो करते हैं, बट मेरी नज़र में भगवान एक है।
इंटर रिलीजन चलेगा?
मतलब मैंने हमेशा से एक चीज़ मानी है कि एक ही है, उसको अलग अलग तरीके से हम लोग मानते हैं, कोई अल्लाह के रूप में, कोई क्रिश्चियन के रूप में, कोई हम लोग शिव के रूप में। तो मुझे रिलीजन से ऐसा कोई इशू नहीं है, और मुझे हिंदू मुस्लिम्स का भी कोई प्रॉब्लम नहीं है कहीं से कहीं तक। जब मैं दिवाली मना रही हूँ, मेरे बहुत सारे मुस्लिम फ्रेंड्स हैं, जब वो मेरे घर पर दिवाली पर आ रहे हैं मैं उनकी ईद भी सेलिब्रेट करती हूँ, तो क्या फ़र्क।
बट शादी के बाद वो आपको कहे कि अब आप एक ही एक को मानते हो, इनको मानो, तो मान जाओगे आप?
नहीं, मैं ऐसे किसी इंसान से शादी नहीं करूँगी ना।
कन्वर्ट होना पड़ेगा,
नहीं नहीं, मैं ऐसे किसी इंसान से शादी नहीं, जब मैं सामने वाले को उसके धर्म को पूरी रिस्पेक्ट दूंगी तो मैं उससे भी ये एक्सपेक्ट करूंगी कि वो मेरे धर्म को भी उतनी ही रिस्पेक्ट दे।
मतलब आप कन्वर्ट नहीं होगे।
नहीं
उन अगर वो कहे शादी में रिचुअल है आपको होना पड़ेगा।
नहीं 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 नहीं, मेरे भगवान मतलब मुझे जिस धर्म में मैं बर्थ की हुई हूँ तो मैं उसकी रिस्पेक्ट करूँगी ना, क्योंकि मुझे उसको भेजा गया तो भी तो भी because मेरी फैमिली है उससे ना, मैं उनके बिना तो कुछ भी नहीं हूँ।
पर अगर प्यार है तो। और खुशी, आपका क्या ख्याल है?
इंटर रिलीजन तो नहीं,
और इंटर
ठीक है।
inter caste कर सकती हूँ अगर ज़्यादा कल्चरल डिफरेंस नहीं है तो, मतलब बहुत ज़्यादा ज़मीन आसमान का फ़र्क नहीं है तो।
अच्छा,
तुझे कोई फॉरेनर लड़का मिल रहा है? नहीं।
नहीं नहीं, बहुत डिफरेंस हो जाएगा ना।
फॉरेनर से नहीं करेगी? क्यों?
क्या डिफरेंस
मैं दिवाली मनाऊंगी, मैं उसको कब तक सिखाती रहूंगी ये करना है वो करना है। <laughs> मुझे चाहिए जो समझ रहा है ऑलरेडी।
ये क्या है, अनार जलाना नहीं सिखा सकते?
यार? तेरे लिए वो दिवाली भी मना लेगा, सब बना लेगा।
दिवाली मनाने में होता क्या है, पूजा करनी है वो तू सिखा दियो एक बार, बाकी पटाखे तो खुद ही फोड़ लेगा वो।
कहने का मतलब कहने का मतलब ये कह रही है कि मैं उसको ये सब नहीं, अपना कल्चर नहीं समझाना चाह रही है उसको, कोई ना वो मेहनत नहीं करना चाह रही।
अबे लेकिन ये तो एक्साइटिंग चीज है, एक थोड़ा टाइम पास हो जाएगा।
पर अगर तू जिस बंदे के, सपोज तू पढ़ने गई है यूनिवर्सिटी बाहर और तेरे को उस बंदे से प्यार हो गया, अब वो तेरे, तू भी उसे प्यार करती है और वो तेरे से प्यार करता है, और वो कह रहा है कि मैं तेरे लूंगा, तेरे लिए धर्म वरम सब बदल लूंगा,
हाँ बोलो, हाँ बोलो,
मैं इंडिया में आके ही शादी करूंगी।
और इंडिया में ही रहेगी शादी के बाद, बाहर नहीं जाएगी।
और तो वो तेरे तैयार है।
और वो मान गया कि ठीक है मैं आ जाऊंगा तेरे लिए इंडिया, नहीं करेगी तब भी
हम्म।
नहीं करनी मुझे, मैं वही बता रही हूँ, मुझे करनी है, फॉरेनर से नहीं करनी, मतलब इतना डिफरेंस नहीं चाहिए मुझे।
क्यों भाई, तब क्या रीजन रहेगा इतना सैक्रिफाइस कर रहा हूँ तेरे लिए?
डेट कर लेगी लेकिन।
नहीं, मैं डेट ही, मैं शादी के लिए ही डेट करूंगी, मैं डेट करूंगी नहीं। जब मुझे पता है कि इतना कल्चरल डिफरेंस है या कुछ है, कल को मुझे दिक्कत होगी तो मैं डेट ही नहीं करूंगी उसको, इतना टाइम वेस्ट ही नहीं करना,
अच्छा,
सही बात है।
तभी मैं अग्री कर रही हूँ।
समझ गया मैं।
और इनसे अबे ना तो दिलवाओ इनसे
ओ इस पे लास्ट इस
ना कर तो दी अंग्रेज पे, अंग्रेज पे ना कर दी
है
लेकिन मुझे पता है क्या लगता है, लोग बोलते हैं, सब बोलते हैं कि हम लोग डेट नहीं करेंगे, लेकिन सब लोग डेट कर ही रहे होते हैं बिना सोचे समझे कि यार ये क्या है, कौन सी कास्ट है, कौन है।
और एक और ना करवाओ।
हाँ वो तो करते ही हैं लोग, करते सबने अपने अपने टाइम पे किया है,
यार। अब आप हम बड़े हो गए ना अब
हाँ
सबने किया है,
यार बड़े होने के बाद क्या डिफरेंस आता है, चलो एक नॉर्मल सी बात है, सिर्फ
सबको ब्याह करना टाइम से।
हाँ, वो एक एज आ जाती है ना।
नहीं मैच्योर हो जाते हैं ना बड़े होने के बाद, सिर्फ एक मैच्योरिटी आती है, हमें समझ आने लगता है कि यार ये करेक्ट है, ये रॉन्ग है। लेकिन कभी आपने महसूस किया कि आप जो उन्नीस साल की उम्र में सोच रहे थे वही आप तीस में भी सोच रहे हो, आपकी फीलिंग्स वैसी हैं। इंसान मुझे नहीं लगता कि एक एज के लिए बदल जाता है या उसकी फीलिंग्स।
वैसे आप कितने साल के हो?
I am twenty eight.
Twenty eight.
तो आप तब वो अठारह साल में भी यही सोचते थे?
यार फीलिंग्स की बात हो रही है ना, मतलब मैंने एक बात बोली है कि जो फीलिंग्स इंसान के अंदर होती हैं, इमोशंस, प्यार, वो अठारह में भी रहती हैं और मुझे लगता है वो साठ में भी रहती है।
कैसी फीलिंग?
आप किसी साठ साल के बुड्ढे को या किसी भी एज बंदे को आप उसे प्यार करवा दो, वो वही फील करने लग जाएगा वो।
यार पता है प्यार तो रहता है, लेकिन जब बंदा एज पे आता है ना तो बाकी फैक्टर्स प्यार पे थोड़ा ओवर पावर हो जाते हैं, क्योंकि लाइफ लंबी काटनी है।
अब देखो ना, हाँ सही कह रहा है, लाइफ लंबी काटनी, तुम हर तुम सिर्फ एक चीज ही नहीं देखोगे, प्यार।
आपका उसमें आपका प्यार तो एक फीलिंग है, पर जो प्रैक्टिकलिटी है ना, तो लोग प्रैक्टिकल एंगल से जब सोचते हैं ना कि हाँ भाई प्यार से खाने को तो नहीं आएगा, काम करना है, काम के लिए बाहर जाना है, बाहर जाके किसी और से मिले उसके लिए फीलिंग है, ये लगा यार ये प्यार है या वो प्यार था, समझ रहे हो?
एग्जैक्टली।
बहुत सारी बार लोगों को पता ही नहीं प्यार होता क्या है, तो वो फीलिंग ना आ जाती है कि कई कई बार प्यार प्यार किसी से कहते हैं, पाँच साल बाद उसी से कहते हैं यार प्यार नहीं रहा अब, तो वो सब्जेक्टिव है।
लेकिन मुझे लगता है कि हम सिर्फ प्लान करते रहते हैं कि हम ऐसा करेंगे, लेकिन चीज़ें अपने आप ही हो जाती हैं। लोग कहते नहीं कि जब कोई पार्टनर मिलता है तो हमें पता भी नहीं लगता, यार हम तो आज सोच रहे थे नहीं मैं तो इस इंसान से शादी करना ही नहीं चाहती थी, कल मैं उसी से शादी कर रही हूँ।
हाँ ये तो है। हाँ ये तो फिर देखो, फिर ये तो चलो यहाँ तो ये है पर्सनल, अगर हम तो उस पे बात कर रहे हैं कि अगर हमारे पास given a choice, if we have a choice, तो हम क्या डिसीजन लेंगे, है ना।
वो मेंटालिटी पे डिपेंड करता है ना।
और ये वैसे भी जो तू कह रही है कि अट्ठारह साल में सेम सोचती है और वो अट्ठाईस में भी सेम रहेगी, तो फिर वो तो ये तो बात सच ट्रू हो ही नहीं सकती। अट्ठारह में तुम एक प्यार को अलग तरीके से देखते थे, अट्ठाईस में तुम किसी और
उस टाइम तुम्हारे घर वाले तुम्हें पाल रहे हैं, तुम्हें कोई टेंशन नहीं है, तुम्हें पॉकेट मनी मिल रही है, जाके गर्लफ्रेंड के साथ आइसक्रीम खा ली। अब यहाँ पे तुम्हें चाहिए जो तुम्हें घर भी पूरा चलाए और तुम्हारे में एडेड इनकम लाए, तो तुम उस कंडीशन से प्यार करते हो, तो वो चीज़ें बदल जाती हैं फिर।
और वैसे भी ना समझने के लिए मतलब इतना टाइम ज़रूरी नहीं है। जैसे कह रहे हो अट्ठारह और अट्ठाईस, मेरी अट्ठारह से बाईस मेरी एज है, तो मुझे उतने में ही समझ में आ गया कि शादी करने के लिए डेट कर लो, वो ज़्यादा बेटर है।
अच्छा, तो ये तो बहुत जल्दी समझ आ गया यार।
तू बाईस की है बस,
उस दिन जेंजी जेंजी नहीं कर रहे थे मुझे।
लेकिन अगर मैंने सोचा कि मुझे शादी के लिए डेट करना है और उस चार लड़कों को मैंने डेट कर लिया फिर भी मैं शादी नहीं कर पाई, तो उसका क्या?
फिर आपकी गलती है,
वो तो आपकी किस्मत।
हाँ,
गलती है आपकी,
लेकिन अगर मुझे उन चारों में वो लड़के मिले ही नहीं जो मैं चाहती हूँ, वैसा
तो फिर डेट क्यों
तो
कोई मिला,
किया?
फिर डेट क्यों किया उन्हें?
यही तो मैं कह रही हूँ कि जब हम डेट करते हैं तो हमें नहीं पता होता
डेट करने से पहले जान के डेट करो ना, ऐसे थोड़ी है ओके चलो एक्सप्लोर करते हैं।
अभी तू अट्ठाईस की है, अट्ठारह की सोच के मत सोच। अभी तू अट्ठाईस की है, इस, इस तरीके से चल, चलो ना कि तुम्हें पार्टनर में क्या देखते हो।
जब वो मुझे वो एक चीज बता रहा है कि ये चीज है और मेरे माइंड में आ गई ये नहीं हो पाएगा, तो मैं उसको उसी टाइम छोड़।
मतलब प्रैक्टिकल वो प्रैक्टिकल नहीं है कि तू उस बंदे से शादी कर पाए, तो तो मना ही करेगी ना।
कि शादी के लिए ना हम सोचते हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें कॉम्प्रोमाइज़ करनी पड़ती है इंसान को अपने पार्टनर के साथ। बहुत सारी चीज़ें वो तुम्हारी समझता है जो कि तुम चेंज ही नहीं करना चाहते, और बहुत सारी चीज़ें तुम समझते हो जो तुम चेंज नहीं करना चाहते। इसको शादी कहते हैं, ना कि कि मैंने प्लान कर लिया कि नहीं मुझे तो यही चाहिए।
नहीं वो आपकी बात ठीक है, पर हम तो ऐसे ही चर्चा कर रहे थे कि अगर शादी करनी हो और एक कल्चरल डिफरेंस हो तो क्या करना चाहिए? आपकी बात अपनी जगह बिल्कुल ठीक हो, आपका पॉइंट में दम है। शादी तो देखो ऊपर से लिख के आई है, हम तो बस बात ही करके कंटेंट ही बना <laughs> सकते हैं बस, हम तो जनता को एंटरटेन कर सकते हैं।
हाँ।
नहीं नहीं बिल्कुल सही बात है। मतलब
ये स्वयंवर नहीं हो रहा किसी के यहाँ पे।
<laughs>
तू जज्बाती मत हो, तू सही कह रही है।
नहीं, कोई बहुत चीजें गलत भी कही, ऐसी बात नहीं।
नहीं गलत भी है सही भी है,
मिक्स है मिक्स। चलो जी आप बताओ,
आप बताओ ना क्या पूछो पूछो
और ये इसका लास्ट में लेके पहले तू बता
पूछो भैया, मारो वो मारो सिचुएशन।
भाई। देख इंटर रिलीजन नहीं चलेगा, इंटर रिलीजन नहीं चलेगा यार।
कि बता तो रहा है अपने आप को। inter caste का बता फटा,
inter caste में क्या होता है, मतलब South Indian North Indian?
South Indian का अलग से देंगे तेरे को, कल्चरल डिफरेंस है यहाँ पे।
वो कल्चरल डिफरेंस हो गया ना वो तो।
ओके, तो inter caste में कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अ, इंसान अच्छा हो, फैमिली अच्छी हो, मतलब मैं ना वो नहीं देखता कि जनरलाइज चीज़ है कि एक कास्ट के लोगों को जनरलाइज करते हैं ये तो ऐसे नेचर के होते हैं। मैं पर्सनली मिल के अगर मेरे को फैमिली सही लगती है कस्टमाइज्ड तो फिर मेरे को चलेगा
फॉरेनर बाहर की है और सब कुछ सब कुछ मैच हो रहा, सब कुछ
यार। बाहर की से ना मेरे को लग मेरे को लगता है मैं कर सकता हूँ, मेरे को लगता है मैं कर सकता हूँ, मतलब फॉर
घरेलू है, इंडियन कल्चर पसंद,
करेगा या नहीं करेगा ऐसे बता, सब कुछ मैच हो रहा है।
कर सकता हूँ क्या होता है ये,
कर सकता हूँ क्या ये,
कह तो रहा हूँ, अगर मुझे मिल गई जैसी चाहिए इंडिया के, भाई मेन चीज़ है इंडिया के रह रही है, और अगर उसके अंदर ये चीज़ है कि वो मेरे मम्मी की सेवा कर सकती है तो मैं कर लूँगा उससे। मेरे को मतलब मैं उसकी लॉयल्टी डाउट नहीं करूँगा कि अंग्रेज है तो ये कैरेक्टर की ढीली होगी, मैं ये चीज़ नहीं करूँगा। अगर जैसी मुझे चाहिए वैसी मिल गई तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है उसे। मतलब अगर मान ले घर के काम वाम नहीं भी कर रही है, कुछ सिखाना पड़ जाए तो तो भी चलेगा।
मतलब तू कर लेगा इन टोटल मोटा मोटा।
मोटा मोटा अंग्रेज से कर लेगा ये, कभी पता नहीं चलेगा इसे। चल ठीक, साउथ इंडियन से।
सही कह रहा है भाई।
साउथ इंडियंस अच्छे होते हैं भाई, मुझे कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ लोग तो अच्छे हैं, कल्चर
हाँ लोग तो सब अच्छे हैं, उनका थोड़ा कल्चर डिफरेंस होता है, बट मुझे उनकी एक बात बहुत अच्छी लगती है कि कुछ अ, मतलब अब मुझे पता नहीं पर मैंने ऐसा सुना है कि साउथ इंडियन जो लोग होते हैं अपने अ, सनातन कल्चर को बहुत अच्छे से प्रिजर्व करके रखते हैं।
लोग तो हाँ सभी अच्छे हैं फिर।
मतलब उनके जो रिचुअल्स होते हैं वो घर के बाहर रोज़ सुबह उठ के रंगोली बनाते हैं और वो पूजा पाठ वाले होते हैं। तो
हाँ वो सब है, कल्चरल लड़की है।
बट साउथ इंडिया में सनातन और क्रिश्चियंस भी तो रहते हैं, फिर वो क्रिश्चियन।
अरे मतलब जो वहाँ के सनातनी है वो अपने कल्चर को बहुत प्रिजर्व करके रखते हैं, मतलब रियल इंडिया है कि वो जो जैसे घर के बाहर सुबह उठ के हर किसी के घर के बाहर आपको रंगोली दिखेगी और बहुत ज़्यादा ओल्ड टेम्पल्स है, मतलब उनकी पूजा पाठ बहुत ज़्यादा होती है।
ये सनातनियों की बात कर रहा है, सनातन धर्म फॉलो करते हैं।
तो ऐसी मिलेगी तो मैं कर लूँगा, मतलब घर के लिए अच्छी है,
सारी सारी चीजें तेरे को अगर मैच हो रही है तो साउथ इंडियन से भी कर लेगा।
घर वाली कर लूँगा कर लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है।
बंगाली।
बंगाली, बंगाली में मैं यार नहीं करूँगा क्योंकि वो मोस्टली नॉन वेजिटेरियन खाते हैं, मैं वेजिटेरियन हूँ तो मैं नहीं करूँगा।
बीच में हालांकि चिकन भी खाया है।
<laughs> आपने भी तो ट्राई किया ही हुआ है।
यार किया है, लेकिन मुझे उस टाइम मेरे को अच्छा नहीं लगा ना, इसलिए मैंने छोड़ दिया ना।
पर अगर ऐसी बंगाली जो नॉनवेज खाती ना हो
नॉनवेज खाती ना हो,
और सब तेरी तरह पूजा पाठ,
मैं नॉनवेज नहीं खाती, फैमिली अगर अच्छी है तो फिर मैं कर सकता हूँ।
मैंने फॉरेनर मना कर दिया, मुझसे आगे पूछा ही नहीं।
<laughs> अब तेरे पे आ जाए भैया। अबे लेंथ भी लंबी हो रही है, आप कर लोगे?
हाँ जाओ जाओ, बोलो बोलो भाई। इंटर रिलीजन तो नहीं करूँगा, inter caste भी बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि भाई घर वाले हैं और उनकी ज़्यादा सोच।
ते तेरा मन लग गया, मनाने की कोशिश करेगा घर वालों को,
भाई अगर प्यार है तो मैं मनाने की कोशिश करूँगा कि मैं इस लड़की से प्यार कर, अगर मान गए तो कर लूँगा, कोई इशू
मान गए तो कर लेगा, नहीं माने तो छोड़ देगा।
मतलब नहीं माने तो छोड़ दूंगा। मेरे मेरे लिए घर वालों की प्रेफरेंस ज़्यादा है भाई, क्योंकि मेरे को तो घर वालों के साथ रहना ना एट the and, तो मुझे ऐसी चाहिए जो घर पे रह ले।
अगर फॉरेनर आ रही है, फॉरेनर आ रही है, घर वालों ने अप्रूव कर दी है और बढ़िया है, बिल्कुल अपने देसी कल्चर को फॉलो करने वाली है, इंडिया आके रहेगी, गांव में वो भी कर लेगी, गोबर भी उठा लेगी, उपला भी बना लेगी।
हाँ
बना भी लेगी तेरे मुंह भी देगा, मार देगी, सब कर देगी।
भाई कर लूँगा फॉरेनर से फिर, अगर अगर घर वाले मान गए तो मैं फॉरेनर से कर लूँगा।
और साउथ इंडियन घर वाले मान गए, तेरा भी दिल लगा हुआ है,
नहीं यार मुश्किल है, मतलब मेरे को ऐसा लगता है कि भाई मैं मैं उतना नहीं कर सकता, मतलब मैं मेरा भी तो एक जोन है ना कि मैं कितना करूँगा एक किसी के लिए, मतलब कल्चर किसी का किसी का कल्चर मुझे भी तो फॉलो करना पड़ेगा ना उनका,
कितना क्या करना है तुझे। अबे तू बेवकूफ है, थोड़ा थोड़ा तो करना पड़ेगा, थोड़ा जितना जरूरी है उतना, मतलब तू उनके फंक्शन में भी नहीं जाएगा।
वो उतना नहीं कर पाऊंगा। हाँ भाई मेरे को नहीं जाना।
<laughs>
मतलब इन टोटल ये है कि अगर घरेलू लड़की है और घर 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 में रह रही है बढ़िया, घर वालों को संभाल रही है तो कर लूंगा, घर वाले मान गए कोई दिक्कत नहीं है तो कोई इशू नहीं है।
बंगाली,
बंगाली भाई मुश्किल है यार, मतलब घर वाले मुझे लगता नहीं।
गुजराती, इधर वाला ईस्ट कोस्ट, राजस्थान गुजरात,
गुजराती भी नहीं भाई, थोड़ा खाना अलग हो जाएगा, वहाँ मीठापन ज़्यादा है, मुझे स्पाइसी पसंद है, वो बना नहीं पाएगी।
और नॉर्थ ईस्ट
नॉर्थ ईस्ट
जैसे रणदीप हुड्डा भाई लाए।
नहीं नहीं भाई यार, मतलब कुछ ज़्यादा ही अलग डिफरेंस है भाई उधर तो, खाने का भी रहने का भी हर चीज़ अलग ही है।
अबे वो तेरे पड़ोस में ही रहती है, ये नहीं है वहां जाके लेके आनी है, ये सब तुझे प्लेटर यही मिल रहा है। नू के राजस्थान ऐसा नहीं है, राजस्थान रहते हैं, फैमिली यही रहती है उनकी।
अबे जैसे फै, वो फैमिली उसकी यहीं रहे, मेरे ऊपर रहे पीजी में भले, लेकिन मैं नहीं कर पाऊंगा क्योंकि भाई कल्चर मैच नहीं करेगा ना, मतलब थिंकिंग मैच नहीं करेगी भाई, वो कुछ सोचेगी मैं कुछ सोचूंगा।
अबे वो रहती तो यही है, तेरा बचपन से प्यार हो रखा है,
बचपन से प्यार हो रखा,
ये हमसे साला प्यार करवाता है, खुद करता नहीं है। तुझे प्यार नाम की कोई चीज है?
बचपन से प्यार हो रखा है और तुम छोड़ नहीं सकते।
मैं करूंगा ही नहीं किसी से बचपन में प्यार
बचपन में तू किसी उससे भी कर लेता, मुंह मत खुलवा मेरा इस टाइम।
भाई। बचपन बचपन से मैं सिर्फ मैं प्यार नहीं कर सकता किसी।
सुन ले, बहुत माल पानी देगी, भर देगी पूरा मकान तेरा दबा के, और पूरा तेरे घर के पास रहती है, प्यार भी है सब कुछ।
डिफेंडर, फॉर्च्यूनर, जी वैगन,
ले
नॉर्थ ईस्ट की लड़की है या कहाँ की है
नॉर्थ ईस्ट किया तुझे पसंद है, घर वाले भी कह रहे हैं बेटा कर ले, घरेलू है पूरी, कर ले।
भाई? नहीं यार, मना कर दूंगा।
मुझे सारी चीजें बोल दी कि ये भी ये भी ये भी नहीं, मुझे पता था
साले प्यार क्यों करा फिर उससे?
अबे प्यार करा तो कोई बात नहीं, होता रहता ये तो।
यही लड़के होते हैं वो जो एंड में मना कर देते हैं कि शादी नहीं करूंगा, तुम्हारी बात होगी।
नहीं नहीं ऐसा नहीं है, मतलब मैं तभी करूंगा यार, अगर प्यार तभी करूंगा अगर मुझे पता होगा इस साथ भविष्य है मेरा, तभी करूंगा, वरना नहीं करूंगा।
तू साले लास्ट में इसलिए बोलता ना मैं सबका अच्छा अच्छा सुन लूं पहले, इससे शुरू करते उस
साले मेरी कभी पहली बारी आई नहीं है जैसे आज तक।
ना से पूछो, चलो आपसे ना इनसे शुरू कर, चलो इनसे शुरू कर।
अच्छा खासा वहां शुरू हो रहा था, नहीं दिल्ली।
तू बोल,
ये जो बोल दिल्ली तू मुझे सिखा मैं क्या बोलूं। हाँ ले,
कॉपी तूने भी करी है आकी।
मैंने मैंने बोला था स्टार्टिंग में कि मैं अग्री कर रही हूँ।
पर मैं ये कह रहा हूं कि भाई जो है ऐसे रहेगा कि भाई नॉर्थ साइड की लड़की हो चलेगी, कोई दिक्कत नहीं,
पहाड़ों की नॉर्थ साइड में हिमाचल,
वहां की लड़की चल सकती है।
रीजन रीजन
हाँ रीजन।
रीजन वो पूछ ले काश
रीजन बीइंग आपको ना ही बताऊं तो अच्छा है।
बताओ ना, उन्होंने पूछा उन्होंने
मैंने भी बताया है,
रीजन यही है कि भाई घरेलू होगी और वो सब होगी।
सारे रीजन तो और भी जगह मिल जाए।
और मेरे को पर्स नहीं नहीं मेरे को पर्सनली पहाड़ी लड़कियां पसंद है, पर्सनली
पहाड़ी प्लेट, ओहो
पहाड़ी लड़कियां पसंद है मुझे।
नॉर्थ ईस्ट में भी पहाड़ है वैसे
लेकिन उनका कल्चर तो बिल्कुल अलग होता है ना, उनका कल्चर तो बिल्कुल अलग होता है।
नहीं यार वो फिर वहां पे थोड़ा वो फिर अलग कल्चर है ना पूरा, वो उनका फिर भी कल्चर थोड़ा सिमिलर सा है पहाड़ी कल्चर।
Then नहीं है, हाँ नहीं है तो।
यार वो मैं झेल लूंगा क्योंकि मुझे ना पसंद है पहाड़ी लड़कियां, तो मैं खुद विलिंग होऊंगा करने के।
तो ये तो बातें चलती रहेंगी।
ये तो खिंच जाएंगी।
आप अब पॉडकास्ट को सिर्फ एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए लें, हम किसी भी कम्युनिटी को, किसी भी कास्ट को, किसी को भी डिसरिस्पेक्ट नहीं कर रहे हैं बिल्कुल भी। हमें किसी को डिमीन करने का, किसी को गलत दिखाने का हम कोई होते नहीं है। पहली बात तो ऐसा किसी को भी जज करने वाले या गलत बोलने वाले। अगर कुछ गलत आपको लगा हो, हमारे मुंह से निकल गया हो, तो उसके लिए हम माफ़ी चाहेंगे। हमारा इंटेंट हर्ट करने का नहीं है किसी को, हमारा इंटेंट सिर्फ कंटेंट क्रिएशन, मतलब फन टॉक्स करने का यार। अब
और ये हमारी पर्सनल चॉइस है थोड़ी जो हमने बोली यहाँ पे, ऐसा नहीं हम इन जनरल कुछ पब्लिक के लिए कुछ बोल रहे हैं कुछ बोल
मतलब अगर पीयूष ने कह दिया माल चाहिए मतलब चाहिए, पर्सनल चॉइस है तो खत्म होगी बात।
हाँ, मतलब पर्सनल चॉइस तो आदमी अपनी बोल ही सकता है ना, इन जनरल नहीं बोल रहे हम, तो दिल पे मत लगाना कुछ। मिलते हैं।
और आप लोग इन लोगों को फॉलो कर सकते हैं, इनके इंस्टाग्राम स्क्रीन पे आ रहे थे। हम मिलेंगे आपसे नए पॉडकास्ट में। Bye bye, take care.